आपके भरोसे पर खड़े उतरता हैं, हमने पूरे किये हैं तीन साथ, आपका शेत्र आपके मुद्टे, हम बने हैं आपकी आवास, सटीक खबरे बेबाक अंदास, आपका अपना न्यूस चैनल लाइफ टीवी समाचार नमस्कार, मैं हूं कनुप्रिया सत्तन और आप देख रहे हैं लाइफ टीवी समाचार, आएए नज़र डालते हैं, आँचके कुछ खास कबरोगाइबादा से ट्रैक्टर में 40 लोगों से सवार बाकल की जोगनी से पूझा पाठ करने के बाद वाद वापस आते समें 30 रफता ट्रैक्टर रानियंत्र थोखर खंती में चापल्टा, जिसमें चारों तरफ चीक कुकार मच गई, आसपास के ग्रामीडों ने मौके पर पहुँचकर ट्रैक्टर से बाहर निकाला और आम्बिलेंस वा पूलेस को सूछना थी, आम्बिलेंस के माध्यम से सभी खायलों को सी कन्या भोच कराने के बाद गाउं वापस जाते समय ओगांसी के पास ट्राक्टर रानियंत्र थोकर खंती में पलट जाने से 15-20 लोग खायल हो गई, घटना स्थल पर चीक पुकार मच गई, सभी को आम्बिलेंस के माध्यम से सामुदाइक स्वास्ति केंद्र में भरती कराय जहां पर कलावती पत्नी श्यामूरत उम्र 30 वर्ष, अंकित पुत्र श्यामूरत उम्र आट वर्ष, श्यामूरत उम्र प्रकाश उम्र 35 वर्ष, धीरू पुत्र श्यामूरत उम्र 15 वर्ष, रजू पुत्र श्रीकेशन 25 वर्ष, पहाडी चित्रकूर देवरत या पत्नी श अभिशेक पुत्रशे मूरत शांती पतनी हरीशंद्र अनिसुया पुत्री राम मूरत वीड सिंग पुत्रशे मूरत सुशीला पतनी रिंकू करन करन सुमित्रा समित 20 लोग खायल हो गए जिसमें 10 लोगों को जिरास्पताल के लिए रेफर किया क्या शेश मरीजों का परात मे कोपचार करने के बाद घर भेज दिया क्या है नतुपस्तात पठील डाइटीवी समाचार बांता जुनाग 10 सितंबर 2022 को मरका थाना चेतर के आवगासी पुल के पास दर्शनासियों से भरी एक ट्रेश्टर टाली पगट जाने के कारण करीब 16 महिला पुरुस बच्चे गायल हो गए थे जो सभी जोगिनी माता मंदिर ग्राम बाकल खाना मरका चेतर से दर्शन करके वापस अपने गाओं अमलोखर जा रहा है थे गायलों में धीरू उम्र 15 वर्स जिसका इलाज वेडिकल कालेज में चल रहा है और आशा पतनी पक्वू उम्र 32 वर्स के स्थिती थोड़ी गंबीर है जिसका इलाज महिला चिके साले में चल रहा है 6-5 अमने महमुली लूप से गायलों का इलाज भी वेडिकल कालेज में चल रहा है जबकि अमने सबी प्यक्तियों को भर रवाना किया जा चुका है